अस्सलामुअलैकुम टू ऑल स्टूडेंट्स। आज के वीडियो लेक्चर में हम जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है Compound Eye. Compound Eye जो है ये आम रेगुलर आई से थोड़ा सा डिफरेंट होती है और ये आम तौर पर फाइलम आर्थ्रोपोडा से बिलोंग रखने वाले इंसेक्ट्स के अंदर ये मौजूद होती है। तो आइए इसके स्ट्रक्चर और इसके फंक्शन को डिटेल के साथ डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर मैंने फाइलम आर्थ्रोपोडा का एक इंसेक्ट लेकर उसकी आइज़ को एनलार्ज कर लिया है। तो आप अगर देखें तो यहाँ पर ये जो रेड कलर में आपको हिस्सा नज़र आ रहा है ये बेसिकली इंसेक्ट की आई है, आँख है, लेकिन ये हमारी सिंपल आई से डिफरेंट है क्योंकि इसकी एक आँख कई छोटे-छोटे यूनिट्स पर मुश्तमिल होती है जिन्हें ओमेटीडिया कहते हैं। अब मैंने क्या किया है कि उसको डिटेल के साथ स्टडी करने के लिए यहाँ से छोटा सा क्रॉस सेक्शन जो है वो मैंने निकाल कर बाहर एक्सपोज किया है। तो मुझे यहाँ पे देखें नज़र आ रहे हैं कॉर्निया नज़र आ रहे हैं, जिन्हें जो कि यूनिट्स होते हैं ओमेटीडिया, उनका जो आउटर मोस्ट पोर्शन होता है। उसके बाद फिर आगे उनकी वर्टिकल अरेंजमेंट होती है। तो मैंने यहाँ पे सेट ऑफ ओमेटीडिया जो है वो निकाल लिया। तो ओमेटीडिया बेसिकली क्या है? लिटिल आई। अगर ओमेटीडिया जो है उसके लफ्ज़ी मतलब पे देखें तो लिटिल आई, सिंगल यूनिट होगा तो लिटिल Ommatidium और अगर ज़्यादा होंगे तो ओमेटीडिया होगा। तो अब हम एक Ommatidium को स्टडी करना चाहते हैं। तो मैंने क्या किया है कि यहाँ से एक Ommatidium जो है उसको एनलार्ज कर लिया है ताकि उसके स्ट्रक्चर को भी हम डिटेल के साथ डिस्कस कर सकें। तो सबसे बाहर हमें एक लेंस नज़र आता है जिसे क्यूटिकुलर लेंस कहते हैं। ये बेसिकली आम जो सिंपल आंख होती है उसके कॉर्निया की तरह होता है, जहाँ से लाइट आंख के अंदर दाखिल होती है, यानी कोई भी चीज़ जो होती है उसकी जो रेज़ होती हैं वो आंख के अंदर दाखिल होती हैं। उसके बाद अगर आप यहाँ पे एक कप शेप स्ट्रक्चर देखें तो इसे क्रिस्टलाइन कोन कहते हैं। तो ये दोनों जो स्ट्रक्चर हैं रेड कलर में जो आपको नज़र आ रहे हैं, क्यूटिकुलर लेंस और क्रिस्टलाइन कोन, ये लाइट गैदरिंग है, यानी कहीं से भी आने वाली लाइट को ये इकट्ठा करके Ommatidium के अंदर जो है वो भेज देते हैं। उसके बाद अगर हम यहाँ पे देखें साइडों पर, तो यहाँ पर आपको एक सेल्स नज़र आता है ग्रीन कलर में यहाँ पे जो नज़र आ रहा है, इन्हें हम कहते हैं पिगमेंट सेल। तो ये पिगमेंट सेल जो हैं ये दोनों साइडों पर इन लेंस के मौजूद होते हैं और Ommatidium का कोर स्ट्रक्चर बनाते हैं। उसके बाद नीचे अगर हम आ जाएं तो ये जो ब्लू कलर में आपको नज़र आ रहे हैं ये रेटिन्यूला सेल्स हैं और उनका जो रेड कलर का यहाँ पे न्यूक्लियस है वो भी आपको नज़र आ रहा है। इन्हें रेटिन्यूला सेल न्यूक्लियस कहा जाता है। तो ये जो रेटिन्यूला सेल्स हैं इनके दरमियान में एक स्पेस है जिसे आम तौर पर हम रैबडम कहते हैं। रैबडम जो है ये लाइट को कलेक्ट करता है, लाइट को गैदर करता है और फिर इसको आगे इमेज फॉर्मेशन सेंटर की तरफ जो है वो भेजता है। उसकी डिटेल अभी हम डिटेल के साथ डिस्कस करते हैं। सबसे नीचे अगर हम आते हैं तो यहाँ पर बेसमेंट मेम्ब्रेन है और बेसमेंट मेम्ब्रेन के नीचे नर्व फाइबर जो है मौजूद होते हैं जो कि फिर आगे जाकर एक नर्व के साथ कनेक्ट हो जाते हैं और वो जो नर्व होती है वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक जो है वो इन रेज़ को पहुंचा देती हैं। तो बेसिकली अगर हम देखें तो एक सिंपल आई जो है वो एक ही आंख पर मुश्तमिल होती है, जबकि compound eye जो है उसके अंदर ये तकरीबन अट्ठाईस हज़ार रिसेप्टर्स, ट्वेंटी एट थाउजेंड रिसेप्टर्स हो सकते हैं। ये जो कंपाउंड आइज़ हैं ज़्यादातर आर्थ्रोपोड्स में, क्रस्टेशियंस में और कुछ मोलस्क में मौजूद होती हैं। इसमें जो लाइट के अंदर मैंने अभी आपको बताया है रेटिन्यूला सेल यहाँ पे जो ब्लू कलर में नज़र आ रहे हैं, इसके दरमियान में एक सेंटर है जिसे रेबडम कहते हैं। ये वो तमाम लाइट जो है उसे कलेक्ट करता है जो कि यहाँ से गैदर हुई थी क्यूटिकुलर और क्रिस्टलाइन कोन से। तो लाइट एंटर होगी, ये दोनों लाइन जो हैं इसको फोकस करेंगे और रैबडम के अंदर डाल देंगे। रैबडम के अंदर जब ये लाइट पेनिट्रेट करके दाखिल होगी तो वो जो लाइट एनर्जी है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट की जाती है और उसको एक इम्पल्स की शक्ल दे दी जाती है और वो जो इम्पल्स होती है वो नर्व इम्पल्स के ज़रिए फिर आगे नर्वस सिस्टम में जाया जाती है और वहाँ पर उसकी परसेप्शन की जाती है कि आया ये किस किस्म की लाइट है, किस किस्म की मूवमेंट है, कौन सी चीज़ जो है वो आँख जो है उसके अंदर दाखिल हो रही है। अगर आप यहाँ पे देखें तो आई के जो क्यूटिकुलर लेंस होते हैं वो स्लाइटली थोड़े थोड़े एक दूसरे से हट के थोड़े बहुत एंगल के साथ उनका फ़र्क होता है, अ डिग्री ऑफ एंगल का फ़र्क होता है। तो एक कन्वेक्स सी शेप बन जाती है आँख की, जिससे ये जो एनिमल्स होते हैं उनका जो विजुअल एंगल होता है, देखने का जो एंगल होता है वो बहुत वसी हो जाता है। वो आगे से, पीछे से, साइड से, हर तरफ से चीज़ की मोशन को डिटेक्ट कर सकती हैं। इसलिए कभी आपने देखा होगा कि कभी किसी इंसेक्ट के पास आप हाथ लेके जाएं वो फौरी तौर पर फ्लाई अवे कर जाता है, भाग जाता है।
ये तकरीबन 0.1 डिग्री की भी हल्की सी मूवमेंट को भी डिटेक्ट कर लेते हैं और उसकी रीज़न मैंने अभी आपको एक्सप्लेन कर दी है। इसके अलावा यहाँ पर आपको ग्रीन कलर के जो नज़र आ रहे हैं पिगमेंट सेल, ये लाइट को रिफ्लेक्ट होने से बचाते हैं। जो भी लाइट Ommatidium के अंदर दाखिल हो रही है, ज़ाहिर है वो बाकी ओमेटिडिया को रिफ्लेक्ट होकर मुतासर कर सकती है। तो ये जो रेटिन्यूला सेल्स होते हैं, सॉरी पिगमेंट सेल्स होते हैं, ये एक्स्ट्रा लाइट को आ, समेट के रखते हैं ताकि वो डिस्पर्स ना हो जाए। तो pigment cell prevent light from reflection. और ये जो आंखें होती हैं compound eyes बहुत हेल्पफुल होती हैं इंसेक्ट के लिए। ख़ास तौर पर मैं बात करूँगा हनी बी, शहद की मक्खियों की, जिसमें ये आंखें मौजूद होती हैं, जिनकी मदद से ये दूर दराज आने वाले इलाकों से फूलों की रंगों को डायग्नोज़ कर लेती हैं, देख लेती हैं। इवन के बारिश हो, बादल हों, आंधी हो, उसके अंदर भी ये डिटेक्ट कर लेती हैं। इवन के वो वेवलेंथ ऑफ लाइट जो इंसानी आँख या दूसरे एनिमल्स नहीं डिटेक्ट कर सकते, शहद की मक्खियाँ इन आँखों की मदद से उसको भी डिटेक्ट कर लेती हैं, जो कि आमतौर पर अल्ट्रा वायलेट वेवलेंथ्स होती हैं। तो आज के लिए इतना ही है। I hope कि आपको compound eye का स्ट्रक्चर क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।